दोस्तो हर महिला का सपना होता है कि वह भी अपने संतान की मा बने क्योंकि मा बनना हर महिला के जीवन का एक सुखद एहसास होता है जब किसी महिला पहली बार गर्वधारन करती है तो गर्वधारन करने के बाद से वह पुड़े 9 महिना गर्व में अपने सिसु का विशेश रूब से ध्यान रखती है और जब वह अपने सिसु को जन्म देती है तो हाँ से उनके जीवन में एक नई दोर की शुरुआत होती है दोस्तो प्रेगनेंसी के पुरे 9 महिने के बिच गरवती महिला के मन में कुछ ना कुछ सवाल हमेशा चलती रहती है दोस्तो जब डिलीबरी की समय नजदिक आती है तो हर गरवती महिला के मन में यह जानने की उत्सुकता काफी ज़्यादा बनी रहती है कि उनका होने बाला सिसु क्या होगा लड़का होगा या फिर लड़की होगी दोस्तो आपको इस वीडियो के माध्यम से एक बात बता देना चाहता हूँ कि आज के इस दौर में ना तो बेटा किसी से कम है और ना ही बेटी किसी से कम है इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि आप बेटा या बेटी में भेद भाब बिलकुल भी ना करें दोस्तो यह वीडियो आपके जानकारी के लिए बनाई गई है यह चैनल किसी भी तरह के लिंग भेद भाब को सपोर्ट नहीं करता है दोस्तो ऐसे तो हमारे देश में समय से पहले भुरून का लिंक परिछन कराना एक तरह का गैर कानूनी अपराध माना गया है इसके लिए आप किसी भी तकनिक की साहरा नहीं ले सकते हैं पर दोस्तो आज के इस प्रेगनेंसी वीडियो के माध्यम से हम आपको दो ऐसे महत्वपुन लक्षनों के बाड़े में बताएंगे जिसे आप गढ़ बैठे आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके गढ़ में पलाह सिसु लड़का है या फिर लड़की है दोस्तो इस तरह के लक्षन से अनुमान लगा कर पुराने जमाने के लोग गढ़ में लड़का है या लड़की का आसानी से पता लगा लेते थें और दोस्तो ये लक्षन 100% तक सच भी साबित हो चुके हैं तो आईए दोस्तो आप उन्हीं के द्वारा बताएगें दो लक्षनों के बाड़े में जानते हैं तो सिम्टॉम्स और बेबी बॉय के पहला लक्षन है जब आप प्रेग्नेंसी के पांचवे महिने में परबेश करती है तो पांचवे महिने के बाद से आपको बहुत ज़्यादा थाकाबट महसूस होने लगती है दोस्तो ऐसा माना जाता है कि थाकान की स्थिती में यदि आप बाई तरफ यानि लेफ्ट साइड करबट लेकर सोना ज़्यादा पसंद करती है तो यहाँ बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है कि आपके गर्भ में पल्लाहा सिशू एक प्यारसा लड़का ही होगा और ठीक इसके बिप्रित यदि प्रेग्नेंसी के दाउरान आप दाई तरफ यानि राइट साइड करबट लेकर सोना ज़्यादा पसंद करती है तो यहाँ बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है कि आप एक बेटी को जन्म देने वाली हो आईए दोस्तो आप सिम्टॉम्स आप बेबी बॉय के दूसरे लक्षन के बाड़े में जानते हैं तो दूसरा है हर्ट बिट ऑफ बेबी यानि आपके सीशू के धरकन दोस्तो प्रेगनेंसी के दौरान आपके डॉक्टर आपको हर तीन महीने पर एक अल्टरासाउंड करवाने की सलाह देते हैं ताकि वहाँ आपके सीशू के सारीरिक बिकास एवं धरकन को समय समय पर देख सके दोस्तो अल्टरासाउंड रिपोर्ट के अनुसरा यदि आपके सीशू का हर्ट बिट यानि धरकन 140 बिट पर मिनट है या फिर इससे थोड़ा कम रहता है तो इससे आप समझ जाए कि आप एक बेटे को जन्म देने वाली हो और ठीक इसके विप्रित यदि प्रेगनेंसी के दौरान आपके सीशू का धरकन 140 बिट पर मिनट से ज़्यादा रहता है तो या बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है कि आप एक बेटी को जन्म देने वाली हो दोस्तो अब इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्तिया जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कॉमेंट ब आपको क curriculum कॉमेंट आपको क्सकेριो को जब से जाफ़ सबस्तो माना सम्म दे एक कि अवी नहीं को से लि 77 लगियो है कि अर만 satu नहीं आपके रहता हैं से बιस्तों वाली हो इव हैं लिए पर शेर्ष़ख से दोसमें में मैं पर कोंको